आज इस वीडियो में हम लोग कुछ tricky questions देखेंगे relational operators से related ये questions इंटर्व्य इंट वाइवाज में भी पूछे चा सकते हैं आप लोगों से तो आईए देखते हैं मारा first question क्या है So हमारा first question है जिसमें हमें एक C code दिया रहा और उसका output पूछा है सबसे पहले हम include line को test करते हैं ये line हमारी correct है बिल्कुल इसमें हमें कोई दिक्र नहीं है Next हमने main को check किया main correct है curly bracket हमारे proper है कोई index error नहीं है Now एक variable हमने बनाया x जिसकी value 20 है y एक variable बनाया जिसकी value 15 है z एक variable बनाया जिसमें अभी हमने कोई value assign नहीं करिया that means garbage initiated Now हमने x not equal to y test किया यह हमारा relational operator है इस comparison का result क्या है आएगा हमारे पास x की value 20 है y की 15 not equal to y का मतलब क्या हो गया 1 बट इस 1 को हमने कहीं पे store किया गया नहीं किया Simply result produce हुआ statement complete इसको कहीं पे store नहीं किया हमने तो ना तो x की value change हुई ना y की ना किसी variable में जाकर के store हुई Then हमने किया z equal to not not x अब देखिए यह कैसे solve होएगा not पहला note हमारे पास address freeze है then not x x कमान कितना है अपने पास 20 not हमारे को पता है यहाँ पे logical operator है हमारा not 20 का मतलब क्या होएगा हमारे पास में 0 क्योंकि किसी भी non zero का not अगर आप करते हो तो 0 आता है now इस 0 का not वापिस हुआ तो 0 का not क्या हैगा हमारे पास 1 तो z के अंदर हमारे पास में कितना आ जाएगा 1 राइट अब यहाँ पे जो print कराया है वो y और z की value को कराया है z में हमारे पास value कितनी आई है 1 और y में कितनी बढ़ी है 15 तो output में क्या print होएगा हमारा y की value हमारे पास है 15 and z की value है 1 तो इसका output आएगा 15 and 1 आईए इसको execute करके देख लेते हैं guys so copy paste किया execute menu में जाएंगे and compile and run fine guys 15 and 1 हमारा output आएगा आई यह next question देखते हैं लोग next question है what will be the value of a इसमें हमें integer a दिया हुए जिसका मान already 10 है अब हमें जब final value पूछे हो तो last जो expression है वहां से हमें check करना चाहिए कि क्या value आ रही है now यह expression क्या है that is a equal to a बराबर 10 तो 10 is equal to 10 इस condition का result क्या है कि हमारे बस 1 यहनी कि a की जो final value होगो क्या होएगे मारे पास 1 होएगी 10 नहीं होएगी ध्यान रखना क्योंकि यह comparison होगा इसका जो result है वो अपने पास 1 आ रहा है then वो value किसमें चली जाएगी a में तो यह का मान अपडेट होगे कितना हो जाएगा हमारे पास 1 आये मैं आपको इसको execute करके भी दिखा देता हूं यह हमने copy-paste किया यहां मैंने a की value को print कर वाया so this is the output a की value कितना आ रहा है हमारे पास 1 आ रहा है final value हमें निकालने होती है आईए next question देखने next question है हमारा what will be the output now int a equal to 1 किया है अब बहुत सारे लोग इसको इस तरह से देख रहे हैं कि a का हम comparison कर रहे है जब कि यहां पर हमने comparison नहीं किया है हमने direct क्या लिखा है a बराबर 10 a बराबर 10 लिखने का मतलब a में 10 assign हो गया यानि कि यह इसके equal हो गया if a और if a का मतलब यहां पर a का मान कितना है अपने पास में 10 है तो if 10 10 का मतलब होता है condition true क्योंकि non-zero value है if मैं अगर कभी भी non-zero value आती है तो उसको क्या माना जाता है condition true माना जाता है तो यह क्या print करेगा hello आईए इसको execute करके देखते है यह assignment operator हमारा use किया हुआ था comparison नहीं हुआ है आपे fine हाँ अगर यह इस single equal की जगे double equal होता हम relational operator यूज कर रहे है relational का अब यहाँ पर comparison होता कि a command 10 है क्या लेकिन a command यहाँ पर 10 नहीं है क्या है हमारे पास a command 1 तो जो a equal to equal 10 वाली condition है वो हमें क्या देगी 00 का अंतला condition false तो अब यह else part में जाके क्या print कराएगा तो हम यह मान के चलेंगे यह जो code दियावा है है हमें के वल इसमें test करना है इसके उपर नीचे जो कुछ हो सब कुछ correct है चीक है तो a में हमें कितना दिया है 25 b में कितना दिया है 20 and c में कितना दिया है 3 आईए यहाँ पर a less than b less than c को हम देखें यह relational operator है दो बार use में होगा है relational operator की associativity होती है left to right मतलब पहले a less than b solve होएगा then उसका जो result आएगा वो किस से compare होएगा c से इसका जो a less than b less than c का जो solution है a less than b less than c वो कैसे होएगा step by step सबसे पहले solve होगा a less than b a का मान 25, b का मान 20 तो क्या a b से छोटा है नहीं है तो result क्या आगा हमारे पास 0 and equation क्या बज़की 0 less than c अब 0 जो है वो c से छोटा है क्या है तो answer क्या आगा हमारे पास 1 that means यह जो a less than b less than c है यह solve होने पर हमें क्या दे रहा है one दे रहा है one देने का मतलब condition true तो print क्या कराएगा यह min is a ठीक है क्योंकि if के अंदर जाएगा यह अब आप लोग कई में लोग यह सोच रहे है इस code को देखके कि यह minimum print कराएगा minimum नहीं print कराएगा तो simple अगर यह condition true हो रही है पूरी तो हमें क्या print करा रहा है यह if के part वाला message print कराएगा और false हो रही है तो else part का message करा रहा है minimum आपको निकालना है तो मैं एक max का video में ने upload किया है वैसा ही मैं एक minimum निकालने का video upload कर लूँगा या आप max से easily निकाल सकते है मिन भी तो आप उसको देखें तो अभी इसका जो output आएगा वो print करेगा min is a क्यों क्योंकि इसके solution का order यह रहेगा पहले a less than b solve होएगा a less than b solve हुआ तो उस का answer आगे है 0 फिर 0 less than c solve होएगा इस का answer आगे है यह वाले part को यह run करवा देगा आईए मैं आपको इसको execute करके दिखा देता हूँ this is the code and यह हमारा output में ने इसके हलंकी यह गलत है minimum नहीं है एक बट हमें code के according answer बताना था आईए next question देखते है हम लोग question number 5 हम से यह पूछा गया है result of logical or relational expression in c is c में logical या relational expression का answer हमेशा किस में आता है logical या relational expression का मतलब होता है relational expression का मतलब जिसमें सिर्फ relational operator और logical का मतलब जिसमें logical operator यूज में आ रहे हो तो c के अंदर जो relation या logical operator है उनका answer true या false में आता है 1 और false की बजाए आता है हमारे पास 0 तो इसका answer क्या हो गए हमारे पास भी 0 और 1 relational expression relation satisfied है तो answer 1 देगा otherwise 0 देगा इसी तरह से logical expression में भी अगर हमारे पास logic की value final 1 आ रही है या फिर value हमारे पास क्या आ रही है 0 आ दिये next question देखते है sixth which among the following is not a logical और relational operator इन में से कौन सा relational या logical operator नहीं है not equal to हमारे पास में क्या है relational is equals to क्या है relational यह हमारे पास क्या है bitwise सरी logical और operator equal जो है वो क्या है हमारे पास में assignment operator है that means इसका answer हो गए हमारे पास d जो assignment है वो logical या relational operator नहीं होता है अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज कीप वचिंग दे वीडियो एंड अपने फ्रेंड के साथ मेरे इस चैनल को शेर भी कीजिए एंड उन्हें सबस्क्राइब के लिए मॉटिवेट कीजिए थैंक्स पर वचिंग दिस वीडियो गाइस थैंक्स लॉट